जनता का फैसला महागरबंधन के पक्ष में है चुनाओं आयोक का नतीजा एंडिये के पक्ष में वोट में अगर कनवर्ट करें तो ये 12,270 वोट का अंतर यादि एंडिये और महागरबंधन का खुल वोटों का अंतर 12,270 का है अब 12,000 में वो उनको 15 सीट लीडिंग पे है आगे है ये आश्यर की बात है कि 12,000 में वो 15 सीटे जी दिये है भाजपा के लोग साफ तोर पर ये समझ लें ये जो जनादेश है ये बदलाव का जनादेश है तो ये जो कुर्सी पर बैठने का जो शौक है जोर तोर भा गुना क करके जो बैठने का शौक है कही ना कहीं से उनको जनता के इस फैसले का सम्मान करते वे कुर्सी से हट जाना चाहिए अब आपने तो खुद कहा सन्यास लेने की बात सन्यास लेने का काम कर रहे हैं तो कम से कम आखरी के चंद दिनों में कालीक अपने मूँ पर मत्पत वाकर क कि आप सब लोग को जानते हैं कि चुनाओं का फैसला आया है जनता ने अपना फैसला सुनाया है और चुनाओं आयोग ने अपना नतीजा सुनाया है जनता का फैसला महागरबंधन के पक्ष में है चुनाओं आयोग का नतीजा इंडिये के पक्ष में है आप सब लोग यह समझ सकते हैं कि जनता का जो जनादेश है और जो नतीजा इलेक्शन कमिशन का है नतीजे और फैसले का बड़ा अंतर है फैसला हमारे पक्ष में और नतीजा उनके पक्ष में यह कोई बिहार में पहली ऐसी कोई घटना नहीं है 2015 में महागडबंधन जब बना था तो वोट जो है जनादेश जो है वो महागडबंधन के पक्ष में था लेकिन चोड़ दर्वाज़े से बीजेपी सरकार में है जो कि बीजेपी के चंता का जो आदेश था कि बीजेपी को विपक्ष में रहना है लेकिन बिहार के मुखमंत्री लालच में लोग में या डड़ के कारण या आप कह सकते हैं बीजेपी ने हाईजाक कर लिया बीजेपी की सरकार रहे हैं कहा जाता है डबल इंजन की सरकार लेकिन पूरे चुनाओं में हम लोगों ने जो सही मुद्दा था जो चंता का मुद्दा था चाहे सरकारी नौकरी रोजगार के सवाल पे गरीबी भुखमरी पलाइन मलदूर किसान सिक्षा चिकित्सा या आप कह सकते हैं निवज़ित सिक्षकों के जो समान काम समान वेतन या सुएमशाय समू के मांदे की बात रही हो नौकरी की बात रही हो उसको लेकर के हम लोग सक्रात्पक रूप से हम लोगों ने मुद्दा बनाया और मुझे खुशी है कि जनता ने हम लोगों का साथ दिया और उस मुद्दे पे चच्चा हो और मैं अभी भी कहना चाहता हूँ कि देश का विहार का ही ने बल्कि देश का युवा मजदूर किसान स्वैप शाय समू जिवी का दीदी हो आंगन बाली हो आशा वरकर हो विकास मितर हो निज़त सिक्छक हो जो हमारे श्रम वीर रहे हो आज सब लोगों में आक्रोश है आक्रोश इस बात का धन बल छल धन बल छल एक तरफ देश के प्रधान मंत्री बहुत ही शक्तिशाली प्रधान मंत्री और एक बिहार के मुख्वंत्री तमाम पूंजी पती एक तरफ रहे जो भाग गुना सब कुछ करने के बावजूद भी इस 31 साल के नौजवान को रोकने में नाकाम रहे तब जा करके जो बीजेपी का जो प्रकोश्ट है आप प्रकोश्ट भली बाती समझ सकते हैं कि बीजेपी का प्रकोश्ट कौन है बीजेपी के प्रकोश्टे जो भाग गुना सब कुछ किया फिर भी राष्टी जनता दल को सिंगल लार्जिस्ट पार्टी होने से रोक नहीं पाई और महागटबंधन के सभी सातियों एक जुठ होकर के हम लोगों ने मुद्धे की चुनाओं पर हम लोग चुनाओं लड़ने का काम किया और आप जानते हैं कि ये मुद्धा कुछ लोगों ने असमर्ता जताई की नौकरी नहीं दी जा सकती जो की डबल इंजन का चेहरा है जो लोग बड़े बड़े दावे करते थे कि चेहरे का कमाल है कि राष्टे जनता अदल को हमने कहां से कहां पहुचा दिया आज देखिया उनका चेहरा तीसरी नंबर पे चलेगे तीसरी नंबर पर नितीश कुमार जी साफ तोर पर ये समझ लें भाजपा के लोग साफ तोर पर ये समझ लें ये जो जनादेश है ये बड़लाव का जनादेश है अगर थोरी सी भी अंतर आत्मा नेतिक्ता नितीश कुमार जी में बची होगी तो यह जो कुर्सी पर बैठने का जो शौख है जोर तोर भाग गुना करके जो बैठने का शौख है कही ना कही से उनको जन्ता के इस फैसले का सम्मान करते हुए कुर्सी से हट जाना चाहिए और कुछ लोग भले ही कुर्सी पर बैठें लेकिन महागेट बंदर और हम लोग जन्ता के दिलों में बैठे हुए जन्ता पिहार की जन्ता हम लोगों के साथ है और बड़ा आशर की बात है अभी तो हम लोग धन्यवाद यात्रा भी निकालेंगे क्योंकि हमारा पश्ट मानना है कि हम जीते हैं हम हारे नहीं है हम जीते हैं पहली बार देश के किसी विपक्ष ने एक अजेंडा सेट किया और यह जो नतीजा आया है यह हमारे पक्ष में फैसला है और नतीजा जो उनके पक्ष में लेकिन क्या यह सवाल खरा होता है कि देश के खास्तों पर बेरुजगारी जहां बिहार में 46.6 फीस दी है जहां मोख्यमंत्रिय समर्द्ता जताते हैं कि नौकरी नहीं दे सकते तो क्या बिहार के जंता रोजगार नहीं चाहता बियार के जंता सरकारी नौकरी जो लोग बैठ रहे हैं उनसे हम कहना चाहते हैं कि चार दिन की ही चांदनी है लेकिन अगर 19 लाग रोजगा समान काम वेतन निवजद सिक्षकों को स्वेम साय समू को अगर मांदेव सिक्षा चिकित्सा अगर नहीं सुधरी जनवरी तक के महिणे पर तो हम महागर बंदन के लोग बड़ा आंदोलन करने का आपकाल तंक कुछछフऻों बड़ा कहेंगे कि हार गयें तो लोग र रहने बर्लोंद धिस्य चारे अए हम लोग संघर शंता के बीच रहने वाले लोग हैं सब को साथ लेकर के चलते हैं जहां भी रहेंगे जनता की अवाज को बुलंदी से उठाते नहीं लेकिन आप सब लोग देखिएगा कि आखिर कहां जोर तोर भाग गुणा होई तो कुछ सवाल है हम आपको काउंटिंग आफ पोस्टल बैलेट पेपर्स की प्रक्रिया बता दे काउंटिंग पोस्टल बैलेट में एक दिन पहले ही राष्टी जनतादल के पेज से एक वीडियो जो है एक जारी किया गया था स्ठीक चुनाओं से पहले उस वीडियो में साफ तौर पे दिखाया था कि रात के अंधेरे में आरा में रात के अंधेरे में गारी निकली उस गारी में पोस्टल बैलेट के बक्से निकली चुनाओं आयोग बताए कि रात में कोई भी ट्रांस्पोर्टेशन चुनाओं के वोट बक्से कोई धर सुधर ले जाया जा सकता है नहीं ले जाया और अगर आप इनी के लॉज की बात करें इलेक्शन का मिशिन का कि क्या प्रोसीजर होना चै काउंटिंग अफ पोस्टल बैलेट सेपर 15.15.4 इनका पोइंट है उनी का इलेक्शन का मिशिन का आप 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 पोस्टल बैलेट की गिंती जो है उसकी प्रक्रिया पहले होनी चाहिए साफ तोर पे इस में लिखा है और अंदर आप रूरू रूरू 54 A अफ ए कंड़ टॉक्र का इलेक्शन को इलेक्शन एचिए प्रक्रीट पीपर्स और शूटल बैलेट इस पूंट फूंट पर्स फूंट इस अश्यवा स्थर इस नोट नेसरी तो वेट पर दाप इस इस न आपको प्रक्रिया जो है समंत्रन शुरू कर देनी चाहिए वोटों की पोस्टल बैलेट की वोटों की गिंती पहले ही शुरू कर देनी चाहिए यह मेडा नहीं यह तो चिनाव आयोक का है आफटार अब आप टर्टि मिनदेट के बाद आप की जो प्रक्रीया है वो चाहिए कर सकते क्याओ counting of postal ballot papers shall be done at returning officers table all postal battle ballot papers received by returning officer should be brought before him how only such postal ballot papers are as are received before the hour fixed for commencement of the counting shall be counted तो इसमें साफ तोर पे यह जिक्र किया गया है कि प्रक्रिया जो है पोस्टल बैलेट की पहले होनी चाहिए और ज़रूरी नहीं है कि आप जो है पहले करिये आप पोस्टल बैलेट पहले काउंट की जोसके तीसमें बाद आप इविएं की चालू कर सकते एक और है पंदरा पॉइंट पेज नंबर दोसो साथ में जाके देखीगा इन केश तो विक्षी मार्जन इस लेस तें टोटल लूपसल बालिट झाहिए और दो पोस्टल बालिट बालिटा लूजन बालिट थैड फ्यूस मुझा भरम ईस बाली आप गाहिंट पोस्टल बालाइट ने चूसर थैड़ कावन पोस्टल बालिट and tallied the observer and the arrow shall record the finding of re-verification and satisfy themselves before finalizing the result the entire proceeding should be videographed without compromising the secrecy of ballot and the video cassettes cd should be sealed in a separate envelope for future reference if it is safe طور پہ ہے कि आप चाहे पोस्टल जो इन्वालिड हो या वैलिड हो आपको observer और इन सब के सामने जो है विडियोग्राफी करा करके इसका सीडी वी जितना विडियो क्राफ्ट है कैसे इन सब को सील करके रखा जाए और यह सील का जो डिरेशन होता है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग चुनाओ नतीजे के 40 दिन तब इलेके इलक्षिन कमिशन को यह अनुमती है कि वो पोस्टल बैलेट्स को जो है सील रख सकते हैं आप शिकायद जो होगा आपको साटिस्फाइ करना है यू हाव तू साटिस्फाइ ओल दी कैंडिडेट्स वेदर इफ आप डाउट्स वेकाज यह एलेक्षिन कमिशन की डिटी है अब एक और इंट्रेस्टिंग डेटा आप लोगों को हम बताना चाहेंग एक करोर संतावन लाग साट सो अठाइस मैं दोरा दूं एंडिये का जो कुल वोट है एक करोर संतावन लाग साट सो अठाइस जिसका प्रतिशत निकल के आता है अल उवर छुनाओ का 37.3 37.3 महागरबंधन को वोट जो मिले एक करोर 56,88,458 जो कुल प्रतिशन महागरबंधन का निकल के आता है वो 37.2 हमें मिले 37.2 और एंडियो को मिले 37.3 यादि एक पॉइंट का अंतर है 0.1 का अंतर है जो कि अगर वोट में अगर कनवर्ट करें तो ये 12,270 वोट का अंतर यादि एंडिये और महागरबंधन का खुल वोट का अंतर 12,270 का है अब बारा हजार में वो उनको पंदरा सीट लीडिंग पर है आगे है ये आश्यर की बात है कि बारा हजार में वो पंदरा सीटे जीदिये और याद किजेगा अद्बुद आकरा हम आपको और भी देंगे कि पोस्टल बैलेट्स वोट को हम देता है जो सर्विस में है ज्यादातर सिच्छक लोग है जो कि एजुकेटेड है वो लोग है जो अप जागरुक लोग है जो जानते हैं कि वो पोस्टल से भी मद्दान कर सकते हैं और कई लोग ऐसे होंगे जो कई बार पोस्टल से मद्दान किया गया होगा इंवलप में करते हैं बैलेट में करते हैं यह जो जागरुक व्यक्ति है वहीं ये काम कर सकता है आप एक पोस्टल को आप रिजेक्ट कर देते हैं एक रिजेक्ट समझ में आता है दस रिजेक्ट समझ में आता है पचास रिजेक्ट सम रद कर रहे हैं तो यह चुनाओं के उमीध्वार का जिम्मेवारी तो नहीं है कि रद किस वज़े से किया गया और इतनी बड़ी संख्या में रद क्यूं हुआ जब हमारे कैंडिडेट्स ने जब मांगा रिटन में आरो से की लिखित में दीजिये कि आपने रद क्यूं किया आरो की जिम्मेदारी है कि वो कैंडिडेट्स को साटिस्फाय करें जो कि हमने आपको काईडलाइन में बताया और किस से पूछ करके इलेक्शन कमिशन ने गिल्ती जो है लास्ट में पोस्टल का किया और रद करने का काम किया पहले क्यूंने काउंटिंग कराईगे किसके दबाव में अगर जहां भी पोस्टल अगर बाद में काउंट हुए है तो हमारी मांग है क्योंकि 40 दिन तक सील्ड रहता है रिकॉडड होने चाहिए विडियोग्राफी लाइए वैलिड इन्वैलिड बैलिड पेपर्स को सामने रखिए और रीकाउंटिंग कराया जाए यह हमारे महागर बंधन लोगों कहीं मांग है उस पर रीकाउंटिंग कराया जाए हमारी जो हार हुई 17 वोट से 12 वोट से 50 वोट से 70 वोट से 100 वोट से 1500 वोट से लगबग 20 सीटों को हराया गया यह कौन जवाब देगा यह लोग बोलते रहे रोए रोए लेकिन मेरा सवाल जाइज है चुनाती देता हूँ बिहार के मुख मंतरी को जो चोड दर्वाजे से सत्ता हट्याना चाहते है सत्ता धारियों को कि पोस्टिंग पोल एक सवाल का जवाब दे कि posting जो हुआ है बैलेट का पोल जो हुआ है वो पहले होना चाहिए या बाद में होना चाहिए वो ही लोग बताएं मेरा सवाल है अब बाद में हुआ है तो किसकी गलती है बस इतना समावली साथ simple answer हम जाना चाहता है कि आप जो guideline से चुना हुआ योग का साफ तोर पे इस पे लिखा हुआ है इस पे साफ तोर पे लिखा है 15.15.4 counting of poster ballot paper इस पे साफ तोर पे लिखा है बताएं अगर counting कराने क्यों नहीं करा रहे भई हम लोगों के candidate तो दिमांड करते रहे गए लेकिन हमारी बात को सुननीं गिए हमारी उमिद्वार्यों को सुननीं गया लास्ट ने कहीं जगा है तो ऐसा हुआ रागोपुर कहीं बता दे रागोपुर का हम अपना बता दे तीन वजह तक प्रक्रिया पुरी कर लिक रात के ważne बजे सेटिफिकेट पिल रहा है कि 11 बजे मेरा तो 36,000 का डिफरेंस था लेकिन जहां कम मार्जिन जहां जीत रहे थे वहां पोस्टल बारिक 900 संख्या में तो आप कराती क्यों भी है जब रधी करना है तो पोस्टल पे काउंटी मत कर वोटी मत कराईए अगर पोस्टल का अग पता चृट कर रहें है क्यों करना है क्यों क्यों जोड़ते हैं यह तो रहेम आपके पास तो पूरा दस्ताव्य सब दूद कर दूद पानी का पानी हो जाएगा पता चल जाएगा कौन किसके द्वाब हे इतना इसकी क्यों ने को यह दो तो certificate देज़ करके चीनने का प्रयास किया गया अब आप बताई हम सबूत कहां से लाए ना mobile ले जाने दिया जाता है mobile ले जाने दिया जाता तो सब पता चल जाता है ना किसी को को प्रवेश्ट किया करने दिया जाता है हमको तो छोड़ी मीडिया की लोगों को भी प्रवेश्ट नहीं करने दिया जाता है और लोग कह रहे हैं कि सबूत अला कहां से लाए सबूत तो वहीं साएगा ना जब आप इसकी रिकॉर्डिंग निकालिएगा CCTV की क्या वोट क्या तो आप वोटर मानते ही नहीं है अगर रद हुआ तो क्या प्रक्रिया है कि फुर से पुर्ण मत्दान करें चुनाओ आयू के लिए तो एक एक वोट का महत्व है ना लोग तंतर में आप नौनो सब वोट पोस्टल बालत का रद कर दीजेगा एक कॉंच्व सवाल तो बनता है क्योंकि यह लोग तंतर बचाने की लड़ाई है और लोग तंतर कैसे बचे और एक वोट से हार भी होती है जीद भी होती है लेकिन आप देख रहे होंगे ना चेहरे का चमक कहा चला गया तीसरे नंबर पार अब तक सामने में आए फिर कॉरंटाइन होगे फिर कॉरंटाइन होगे अरे भाईया अंतर आत्मा जगाईए नेतिक्ता से धांत नीती विचार सब धूमिल आपने कर लिया अब आपने तो खुद कहा सन्यास लेने की बात सन्यास लेने का काम कर रहे हैं तो कम से कम आख़ी के च्छन दिनों में काली अपने मूँ पर मत पतवा कर की जाए काली अपने मूँ पर या जनता का हाई ले करके अपने राजितिक सफर का अंत मत कीजे नितीजी अंतर आत्मा जगाईए इसलिए हम सब लोगों को लगा कि ये प्रेस कॉणफियंस करना और मैं पुना बिहार को धन्यवाद दूँगा धन्यवाद यात्रा करूँगा भले इचाल कपट से कुर्सी पे ना बैठ पाए लेकिन जो लोगों ने अपने दिलों में बैठाया है इसके लिए हम जरूर जन्ता को धन्यवाद देंगे और हमारा मानना है महागरबंधन की जीत हुई है डबल इंजन की हार हुई है जन्ता हमारे साथ है और कुछ प्रकोष्ट के लोगों जो नतीजा फैसला ने जिन्होंने नतीजा सुनाया वो भी तो किसी के दबाव में का सबी एहम खबरों के लिए News MX को सबस्क्राइब करें